नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel knowledge पंडित पर। इस वीडियो में मैं आपके लिए सिलेक्टेड 50 साइंस के क्वेश्चंस लेकर आया हूं। साइंस की तीनों स्ट्रीम से इसमें हमने मिक्स क्वेश्चंस आपके लिए लिए हैं। सिलेक्टेड टॉपिक से जो एग्जाम में सबसे ज़्यादा बनते हैं क्वेश्चंस, उन्हीं से ही हम आपके लिए इस प्रश्न में, प्रश्न पत्र में क्वेश्चंस लेकर आए हैं और ये रिपीट पर पूछे जाते हैं। इनको अच्छे से पढ़ लीजिए। अगर इनको आपने पढ़ लिया तो साइंस इनसे बाहर तो आपकी नहीं जाएगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं तो रोज़ इसी प्रकार के अलग-अलग टॉपिक से रिलेटेड वीडियो प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन ज़रूर कर लीजिएगा। और हाँ दोस्तों, अपने किसी न किसी ग्रुप में ज़रूर वीडियो शेयर करें जिससे और भी दोस्त हमारे साथ हमारे चैनल पर पढ़ने के लिए जुड़ें। तो चलिए शुरू करते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस के क्वेश्चंस हैं। सबसे पहला प्रश्न स्क्रीन पर है, पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए भारत में वन क्षेत्र कितने अनुपात में होना चाहिए? तो पारिस्थितिक संतुलन बनाए रखने के लिए भारत में वन क्षेत्र जो है 33.3 के अनुपात में होना चाहिए। सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरणकर्ता कौन है? तो सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरणकर्ता हरे पौधे माने जाते हैं। हाइड्रोपोनिक्स का संबंध किससे होता है? तो हाइड्रोपोनिक्स मिट्टी के बिना पौधों की वृद्धि करने से संबंधित शाखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण के अजैव अवयव का उदाहरण क्या है? राइट आंसर क्या है? तो पर्यावरण के अजैव अवयव का उदाहरण है वायु, जिसमें जीवन नहीं होता फिर भी वो पर्यावरण के लिए आवश्यक होती है। निम्नलिखित में से कौन सा पौधा मरुद्भिद है? मतलब मरुस्थल में उगने वाला पौधा यहाँ पर आपसे पूछा गया है। तो यहाँ पर करील नाम का पौधा जो है, जो देखने में बेर के पेड़ की तरह लगता है, ये मरुस्थल में उगने वाला पौधा है। तो यहाँ पर मरुद्भिद पौधा करील है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोफाइट किसे कहते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो हाइड्रोफाइट जल में उगने वाले पौधों को कहा जाता है। सही उत्तर हो जाएगा। सौर ऊर्जा किससे प्राप्त होती है? राइट आंसर क्या है? तो सूर्य से जो प्राप्त हमें ऊर्जा होती है वो सौर ऊर्जा होती है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। जब हम बकरी का मांस खाते हैं तो यहाँ पर खाने की दृष्टि से, उपभोग करने की दृष्टि से हम कौन से उपभोक्ता बनते हैं? तो जब हम बकरी का मांस खाते हैं तो हम द्वितीयक उपभोक्ता होते हैं। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृदा अपरदन को आप कैसे रोक सकते हैं? राइट आंसर क्या हो जाएगा? मिट्टी के कटने को, मिट्टी के टूटने को आप कैसे रोक सकते हैं? तो वनों को लगाकर, जिससे वनों से पेड़ों की जड़ जो है मिट्टी को कसकर पकड़े रहेंगी और मृदा अपरदन नहीं होगा। इस प्रकार आप वन रोपण के द्वारा मृदा अपरदन को रोक सकते हैं। नेक्स्ट है, संसार का सबसे बड़ा परितंत्र कौन सा है? राइट आंसर क्या है? तो यहाँ पर संसार का सबसे बड़ा इकोसिस्टम सागर है। सही उत्तर हो जाएगा option number C. Next question है, मिर्मेकोफिली एक लाभदायक संयोजन होता है कुछ पुष्पी पादपों का किसके साथ में? तो मिर्मेकोफिली एक लाभदायक संयोजन होता है कुछ पुष्पी पादपों का चींटियों के द्वारा, जो उन पुष्पों के परागकणों को एक पुष्प से दूसरे पुष्प तक पहुंचाती हैं।
अधिपादप वैसे स्थानों पर पाए जाते हैं जहां पर क्या होता है? तो अधिपादप ऐसे स्थानों पर पाए जाते हैं जहां पर वर्ष भर वर्षा होती रहती है। यदि संसार के सभी पौधे मर जाएं तो किसकी कमी के कारण सभी जीव जंतु मर जाएंगे? तो यदि संसार के सभी पौधे मर जाएं तो ऑक्सीजन की कमी के कारण सभी जीव जंतु जो है मर जाएंगे। न्यूनीकृत पत्तियां और धसे हुए रंध्र इनमें से किस प्रकार के वर्ग के लक्ष्य लक्षण होते हैं? तो न्यूनीकृत मतलब छोटी पत्तियां और धसे हुए रंध्र जिससे प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया कम हो या ना के बराबर हो, ये शुष्कोभिद वाले पौधों के लक्षण होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैंग्रोव वनस्पति का मुख्य घटक क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो दलदलीय क्षेत्र में मैंग्रोव वनस्पति का मुख्य घटक जो है राइजोफेरा है। समुद्र के किनारे वाले उगने वाली वनस्पति क्या कहलाती है? तो समुद्र में नमक होता है और नमकीन पानी के किनारे उगने वाली वनस्पति को लवणोद्भिद वनस्पति के नाम से जाना जाता है। मुख्यतः मैंग्रोव वाले ज्वारीय वन कहाँ पर पाए जाते हैं? तो लोकेशन पूछी जा रही है। तो मैंग्रोव वाले ज्वारीय वन जो अधिकतर पानी में डूबे रहते हैं तो ज्वारीय वन है। तो मैंग्रोव वाले ज्वारीय वन जो है सुंदरवन डेल्टा क्षेत्र में पाए जाते हैं। बाढ़ को आप कैसे रोक सकते हैं? राइट आंसर क्या है? तो नदियों पर बांध बनाकर बाढ़ को रोक सकते हैं, सही उत्तर हो जाएगा। मृदा अपरदन को कैसे रोका जा सकता है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो वनों को उगाने से मृदा अपरदन को हम रोक सकते हैं। वायु और जल की क्रिया के द्वारा भूमि का हटाव क्या कहलाता है? तो मिट्टी की परत का धीरे धीरे पानी और जल के, पानी और हवा के कारण कटना और मिट्टी का कमजोर होना, तो वायु और जल के द्वारा भूमि का हटाव अपरदन कहलाता है। किसी परितंत्र में सबसे बड़ी संख्या किसकी होती है? तो इकोसिस्टम में सबसे बड़ी संख्या जो है प्राथमिक उपभोक्ता मतलब पेड़ पौधे हरी घासों के होते हैं। राइट आंसर हो जाएगा। परितंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक या मुख्य स्रोत क्या है? तो हमारे इकोसिस्टम में ऊर्जा सबसे ज़्यादा हमें सूर्य से प्राप्त होती है, तो परितंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक या मुख्य स्रोत सूर्य का प्रकाश है। किसी परितंत्र में उत्पादकों का काम क्या होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो किसी भी परितंत्र इकोसिस्टम में जो उत्पादक होते हैं वो सूर्य के प्रकाश को पकड़ते हैं, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया करते हैं और उसको सौर ऊर्जा को पकड़कर इसे रासायनिक ऊर्जा में बदल देते हैं। किसी श्रृंखला में प्राथमिक उपभोक्ता कौन होते हैं? तो प्राथमिक उपभोक्ता हमेशा शाकाहारी होते हैं, क्योंकि वो उपभोक्ता जो हैं वो उत्पादकों को खाते हैं, यानी कि जो पेड़ पौधे घास ज़मीन पर होती हैं उनके लिए खाने वाले जो भी होते हैं वो सब प्राथमिक शाकाहारी ही होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाद्य श्रृंखला इनमें से कौन से ऑप्शन से बन रही है? तो सबसे पहले उत्पादक होंगे जो उत्पादन करेंगे, उनको खाने वाले उपभोक्ता होंगे और उन उपभोक्ताओं को अपघटित करने वाले होंगे। तो इस प्रकार खाद्य श्रृंखला चलती है उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटकों से मिलकर। निम्न में से कौन सा परितंत्र का अजीवीय घटक है? तो जिसमें जीवन नहीं है फिर भी वो परितंत्र की आवश्यक है। तो जल जो है उसमें खुद तो जीवन नहीं है लेकिन जीवन के लिए जल आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिक तंत्र के दो घटक मुख्य कौन-कौन से हैं? तो एक जैविक घटक है इको इकोसिस्टम में और एक अजैविक घटक है। मतलब एक जिनमें जीवन है और वो प्रकृति के लिए ज़रूरी है और एक जिनमें जीवन नहीं है और वो भी प्रकृति के लिए ज़रूरी है। तो यहाँ पर जैविक और अजैविक की बात हुई है। नेक्स्ट है, पारिस्थितिक तंत्र शब्दावली सबसे पहले किसने दी थी? तो टेंसले नामक वैज्ञानिक ने पारिस्थितिक तंत्र शब्दावली सबसे पहले दी थी। स्वपरिस्थितिकी का मतलब क्या होता है? राइट आंसर क्या है? तो किसी भी इकोसिस्टम के किसी भी पर्टिकुलर जीवधारी परिस्थितिकी का अध्ययन, व्यक्तिगत जीवधारी परिस्थितिकी का अध्ययन स्वपरिस्थितिकी कहलाता है। परिस्थितिकी निम्नलिखित में से किसके बीच के संबंधों का अध्ययन होता है? तो इकोसिस्टम जीव और वातावरण के बीच के संबंधों का अध्ययन होता है। एक इमारत में ईंटें जीवों में, एक इमारत में ईंटें जीवों में किसके समान होती हैं? तो जैसे इमारत ईंटों से मिलकर बनती है वैसे ही जीव जो है कोशिकाओं से मिलकर बना होता है। निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया कोशिकांग है जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है। निम्नलिखित में से किस कोशिका अंगक से लाइसोसोम बनता है? तो कोशिका अंगक जिससे लाइसोसोम बनता है वह है गोल्जी काय। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूक्लियस के बाहर डीएनए इनमें से किसमें मिलता है? तो न्यूक्लियस के बाहर डीएनए माइटोकॉन्ड्रिया से मिलता है। राइट आंसर है। निम्नलिखित पोषक तत्वों में से कौन सा एक पौधों की कोशिका भित्ति का संरचनात्मक घटक है? तो पौधों की कोशिका भित्ति का संरचनात्मक घटक कैल्शियम है। राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर बात हो रही है कोशिका भित्ति का। निम्नलिखित कोशिका अंगकों में कौन सा अर्धपारगम्य है? तो कोशिका झिल्ली एक अर्धपारगम्य उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका का जीवित अंश जीवद्रव्य कहलाता है, ये किससे मिलकर बनता है? तो कोशिका का जीवित अंश जीवद्रव्य कहलाता है और ये केंद्रक द्रव्य, केशिका द्रव्य और अन्य कोशिकांगों से मिलकर बनता है। निम्न में से सबसे छोटी कोशिका कौन सी कोशिका है? तो माइकोप्लाज्मा यहाँ पर सबसे छोटी कोशिका का उदाहरण है। कोशिकीय और आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो कोशिकीय और आणविक जीव विज्ञान केंद्र हैदराबाद में स्थित है। तो दोस्तों ये है आपका अगला क्वेश्चन, सर्वाधिक संख्या में गुणसूत्र किसमें पाए जाते हैं? तो ओफियोग्लूसस में सर्वाधिक संख्या में गुणसूत्र पाए जाते हैं।
वास्तविक केंद्रक किसमें अनुपस्थित होता है? तो वास्तविक केंद्रक जीवाणुओं में अनुपस्थित होता है। अंतःप्रद्रव्य जालक की खोज किसने की थी? तो अंतःप्रद्रव्य जालक की खोज पोर्टर नाम के वैज्ञानिक ने की थी। कोशिका की कार्यात्मक गतिविधियां किसके द्वारा नियंत्रित होती हैं? तो कोशिका की कार्यात्मक गतिविधियां केंद्रक के द्वारा नियंत्रित होती हैं। न्यूक्लियस की खोज किसने की थी? तो न्यूक्लियस की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने की थी। माइटोकॉन्ड्रिया का भीतरी वलय क्या कहलाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया का भीतरी वलय क्रिस्टी कहलाता है। जीवद्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, यह किसका कथन है? तो हक्सले नाम के वैज्ञानिक का कथन है जीवद्रव्य जीवन का भौतिक आधार है। माइटोकॉन्ड्रिया किसमें अनुपस्थित होता है? तो जीवाणुओं में माइटोकॉन्ड्रिया अनुपस्थित होता है। कोशिका भित्ति कैसी होती है? तो कोशिका भित्ति एक अर्धपारगम्य होती है। लाइसोसोम काम क्या करता है? तो अंतःकोशिकीय पाचन में लाइसोसोम काम करता है। तो ये 50 क्वेश्चन का वीडियो कैसा लगा आपके लिए कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लेटेस्ट अपडेटेड वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर करके ज़रूर जोड़िएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।